तो दोस्तों आपका स्वागत है पाइथन के तीसरे लेसन में। आज हम सीखेंगे if statement के बारे में। ये क्या होता है, इससे पहले मैं कुछ बात करना चाहता हूँ कि मुझसे बहुत लोग बोले सागर भाई इतना लेट क्यों हो गए, पाइथन के tutorial क्यों नहीं आ रहे। देखो भाई मेरे पास बहुत और भी चैनल चलाने हैं, मुझे उन पे व्यूज़ लाने हैं, दूसरा चैनल शुरू किया है वहाँ पे भी कंटेंट डाल रहा हूँ। तो अब मैंने देखा कि जब मैंने पाइथन का पहला लेसन बनाया उस पर अच्छे खासे व्यू हैं, पैंतालीस हज़ार व्यू हैं, लेकिन जो मैंने सेकेंड चैप्टर बनाया उसको कोई देखना नहीं चाहता। अब आप लोग देखना ही नहीं चाहेंगे, बहुत सारे लोग देखना ही नहीं चाहते, तो भाई फिर मैं उसकी फ्रिक्वेंसी धीरे कर दूंगा ना। मैं तो वो कंटेंट बनाऊंगा जो लोग ज़्यादा देखना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं इसको बंद कर दूंगा, बट इस चीज़ को आप समझिए। जो लोग बोल रहे हैं कि भाई आप बना नहीं रहे हो, बना नहीं रहे हो, भाई व्यूज़ ही नहीं आ रहे, कोई देख ही नहीं रहा, कोई इंटरेस्टेड ही नहीं है। सिर्फ आप मेरी बात पर आपको विश्वास नहीं है तो आप मेरी वीडियोज़ उठा के देखो। अभी मैंने फर्स्ट लेसन बनाया है, उस पर पैंतालीस हज़ार व्यू हैं, सेकेंड चैप्टर पर अठारह, मतलब लगभग आधे से भी कम हो गया। सो इस चीज़ को आप समझो भाई कि जैसे ऑडियंस अगर चाहती ही नहीं है तो मैं कैसे बनाऊं, तो यही है ना। पर कोई बात नहीं, हम कंटिन्यू करेंगे, जो चीज़ शुरू की है उसको हम ख़त्म ज़रूर करेंगे। ये शायद लास्ट लेसन होगा इस चैनल पे, इसके बाद के जो लेसन आएंगे जो मैं धीरे धीरे करके डालूंगा वो साइबर सागर पर आएंगे, और वहाँ चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो वहाँ भी डालने वाला हूँ मैं। तो सबसे पहले हम if statement के बारे में सीखेंगे। सबसे पहले हम अपना पाईचार्म को फायर अप कर लेते हैं। तो if statement होता क्या है, इसका मतलब होता है कि अगर ये कंडीशन फुलफिल हो तो ये करना, नहीं तो ये करना, नहीं तो इन दोनों कुछ ना हो तो फिर ये कर देना। ऐसा होता है ना if statement कि भाई जैसे मैं रियल लाइफ एग्जांपल बताता हूँ। देखो भाई अगर दूध वाला आए ना तो तुम डब्बा लेके नीचे चले जाना दूध लेने के लिए, दूध वाला ना आए ना तो तुम सोते रहना। तो ये एक स्टेट मतलब है कि यार दूध वाला आएगा तो क्या करना है, नहीं आएगा तो करना। अब इसमें ये भी हो सकता है, देखो भाई अगर दूध वाला पैदल चलकर आएगा ना तो तुम एक काम कर, दूध वाला आएगा तो तुम नीचे जाना, पैदल चलकर आएगा तो तुम थोड़ा सा पानी लेके जाना, बेचारा थका हुआ होगा। साइकिल पे आए तो तुम नॉर्मल आए जैसे तो फिर ऐसे ही चले जाना। सो एक कंडीशन फुलफिल हो रही है कि ये नहीं तो ये, ये नहीं तो ये। उस चीज़ को हम समझेंगे programming में कैसे करते हैं, ठीक है। तो if statement को समझेंगे आज। सबसे पहले यहाँ पर हमें एक वेरिएबल सेट करना होगा। तो यहाँ पर हम वेरिएबल सेट, अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल लेंगे एक स्कूल में पढ़ रहे बच्चे का, ठीक है। तो सबसे पहले एज नाम का एक वेरिएबल सेट करते हैं और एज हम यहाँ पर कुछ भी दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने दे दी तीन साल का बच्चा है कोई। अब हम यहाँ पर if statement लगाएंगे। अब यहाँ पर हम लगाएंगे इफ, ठीक है, if age is ग्रेटर और इक्वल, ग्रेट, ग्रेटर और इक्वल देन 18, ठीक है, अगर एज 18 के बराबर है या 18 से ज़्यादा है तो प्रिंट, तो ये प्रिंट करना, क्या प्रिंट करना मैं बताता हूँ अभी, पैरेंथेसिस, भाई जवान हो गए हो कॉलेज में जाओ, कॉलेज में जाओ, ठीक है, भाई जवान हो गए हो कॉलेज में जाओ। तो अगर किसी की एज 18 के बराबर होगी या 18 से ज़्यादा होगी, यहां पर आप देख रहे हो ग्रेटर और इक्वल टू 18, यहां पर ये लगेगा, कोई भी उसके आगे ये लगाते हैं, ठीक है। तो ये जो ये है स्टेटमेंट, जैसे कि इफ अगर एज ग्रेटर और इक्वल देन 18, तब ये चीज करनी है। अगर ये क्राइटेरिया फुलफिल होगा ना तो ये प्रिंट होगा। क्या प्रिंट होगा? भाई जवान हो गए हो कॉलेज में जाओ। मैं बड़ा बड़ा कोड बड़ा दिखाता हूं, ठीक है। ये पहली चीज। अब क्या होगा कि ये भी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हुआ तो हम यहां पर यूज करेंगे elif, जिसे कर, जिसे else इफ भी बोला जाता है। तो यहां पर हम देंगे, यहां पर हम लिखेंगे elif, मतलब अगर ये क्राइटेरिया फुलफिल नहीं होता, अगर वो 18 साल का ज़्यादा का नहीं है या 18 का नहीं है तो क्या होगा। elif अगर एज उसकी less than, let's say less than 3 है, मतलब बच्चा है कोई, मतलब छोटा बच्चा है, 3 साल का बच्चा क्या होता है उसको तो लगता है उस, आपको कि वो मतलब उसके खेलने कूदने के दिन है। <laughs> तो यहाँ हम क्या करेंगे, अगर 3 साल से छोटा बच्चा है <laughs> तो 3 साल से छोटे बच्चे को हम क्या बोल सकते हैं भाई, दूध पियो। तो ये लिखेंगे मुन्ना राजा दूध पियो और सो जाओ, ठीक है। अगर किसी की उम्र, मतलब अगर 18 वाला कंप्लीट नहीं हुआ ना, तो फिर ये स्टेटमेंट को चेक करेगा सिस्टम कि भाई अगर एज 3 साल से कम है, ये लेस देन वाला है ना, मैथ्स में पढ़ा होगा आपने, तो अगर 3 साल से उम्र कम है तो भाई 3 साल से कम उम्र का बच्चा क्या करता है, दूध पीता है, डकारे मारता है और क्या सो जाता है। चलो ये हो गया। अब चलो ये भी अगर मान के चलो भाई वो 3 साल से छोटा भी नहीं, 3 साल से छोटा भी नहीं है और 18 साल से भी नीचे है, सो इसका मतलब है वो ऑलरेडी स्कूल में पढ़ रहा है। <laughs> तो यहां पर else, यहां else डालेंगे हम और प्रिंट कराएंगे, बेटा तुम ऑलरेडी प्रिंट, प्रिंट <laughs> लिखेंगे, नहीं सॉरी यहाँ पर प्रिंट लिखेंगे, प्रिंट, ठीक है, और यहाँ पर पैरेंथेसिस देंगे, आ, बेटा तुम, अरे तुम ऑलरेडी स्कूल में हो, ठीक है, बेटा तुम ऑलरेडी स्कूल में हो। ठीक है, अब ये हमारा पूरा प्रोग्राम है। सो, अब अगर हम यहाँ पर एज तीन दें या एज दें एक साल, मतलब कोई बच्चा भाई एक साल का ही है <laughs> तो अब इस स्क्रिप्ट को ज़रा रन करके देखते हैं कि क्या होता है। ठीक है, तो रन करने के लिए हम रन पे जाएंगे, रन हेलो वर्ल्ड। देखो मुन्ना राजा दूधू पियो और सो जाओ लिखा हुआ है, क्योंकि हमारे जो बच्चे की एज है वो एक साल है, एक साल का बच्चा क्या करेगा। ठीक है, अगर मेरी उम्र है बीस साल, यहाँ मैंने बीस लिख दिया, अब इसको हम रन कराते हैं शिफ्ट एफ टेन से। भाई जवान हो गए हो कॉलेज में जाओ, लिखा हुआ है ना ये, भाई जवान हो गए हो कॉलेज में जाओ। अगर यहाँ पर इस क्राइटेरिया को हम करें, जैसे बच्चा अगर मान लो पंद्रह साल चौदह साल का है, तो यहाँ लिखे हम चौदह साल, तो कौन सी क्राइटेरिया कंप्लीट होगी देखते हैं। बेटा तुम ऑलरेडी स्कूल में हो। <laughs> ठीक है, सो ये होता है गाइज if statement. जैसे अगर ये ये होगा तो ये होगा, ये होगा तो ये होगा, अन्यथा अगर इनमें से कुछ नहीं होगा तो ये होगा। मैं फिर से समझाता हूँ। यहाँ पर हमने एक वेरिएबल सेट किया and that is our age. So यहाँ पर एज की वैल्यू, अब यहाँ पर हमने तीन लिखे हुए हैं स्टेटमेंट। इफ अगर एज बड़ी है या बराबर है अठारह के, तो ये प्रिंट करना है। भाई तुम जवान हो गए हो कॉलेज जाओ, ठीक है, अठारह साल के हो या अठारह से ऊपर हो तो कॉलेज में दाखिला करा सकते हो आप। अगर एज तीन से कम है, मतलब टॉडलर है भाई, तीन साल से छोटा बच्चा, यानी कि एक साल का दो साल का, यहां पर लेस देन और इज इक्वल टू भी लिख सकते थे हम। उससे क्या होता है कि तीन साल तक, तो अभी क्या होगा एक या दो साल के बच्चे पे एप्लीकेबल होगा। सो भाई एक साल का दो साल का बच्चा क्या है, दूध पीता है, तो भाई मुन्ना राजा दूध पियो सो जाओ। अब अगर इन दोनों में से कोई भी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं होता है तो बेटा तुम ऑलरेडी स्कूल में हो। अब इसे हम यहाँ ना चार भी, यहाँ पाँच भी कर सकते थे, जैसे पाँच साल से अगर कोई कम हो, क्योंकि पाँच साल से तो भाई एडमिशन होता नहीं है ना, तो पाँच, तो यहाँ पर क्या है, अगर पाँच साल से कोई कम है, तीन की जगह पाँच साल से कोई कम है, चार साल का है, तो भाई उसके तो खेलने कूदने की हालांकि आजकल एक साइड पाइट बता रहा हूँ, बच्चे को पैदा करती है एडमिशन करा देते, पर हमारे ज़माने पाँच से नीचे ही होते, खेलने की उम्र होती है। पाँच में पहली कक्षा में मेरा दाखिला हुआ था, नर्सरी फर्सरी कुछ नहीं पढ़ी मैंने। <laughs> सो यहाँ पर अगर पाँच साल से या तीन साल से जो भी छोटा है तो भाई मुन्ना राजा दूध पियूस हो जाओ। और अगर ये मतलब ये दोनों क्राइटेरिया फुलफिल नहीं होती, इसका मतलब कि बच्चा पाँच साल से छोटा भी नहीं है और अठारह साल से बड़ा भी नहीं है, तो बच्चा पाँच साल से लेके अठारह के बीच में है, तो आपको मालूम है पाँच में और अठारह के बीच में बच्चा कहाँ होता है, स्कूल में होता है, तो ये प्रिंट हो जाएगा बेटा तुम ऑलरेडी स्कूल में हो।
सो, आज हमने सीखा if statement के बारे में, कैसे ये काम करती है programming में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक इसको शेयर करें। साइबर सागर नाम का चैनल बनाया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, मेरे फीचर चैनल में भी है, उसको जाकर सब्सक्राइब करें। और अगर व्यूज़ कम होंगे तो गाइज मैं फ्रिक्वेंसी वीडियो की कम कर दूंगा। ऐसा नहीं है कि मैं कंप्लीट नहीं करूंगा लेसन्स, मैं करूंगा, बट मैं उसकी फ्रिक्वेंसी लो कर दूंगा बिकॉज मुझे और ऐसा कंटेंट पुट करना होगा जो लोग देखें, जाकि हम ज़्यादा ऑडियंस गेन कर पाएँ। लेकिन ये लेसन कभी ख़त्म नहीं होंगे, पूरा कंप्लीट सिखाऊंगा। अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.